जवाब नहीं तू गुड असामलेकॉं वीवर्स वेलकम पैक टू माई चैनल मैरी फूर कैसे हैं आप सब आज हम अपने किचन में बनाएंगे बहुत ही मज़ेगा मिल्चेक बोल में इसको एनर्जी टिंग पर कह सकते हैं बहुत ही मज़ेगा बनेगा ठर्ट बनेगा और बि जो कि रहें तो चलें आज़ें इसको बनाना शुरू करते हैं बिसमीलारर्रश्मनलरहें मिल्चेक बनाने के लिए धिर में के साथ 2 गलास रूच शामिल करेंगे तो लोग बिखे नाशता नहीं करते हैं उनके बहुत अच्छा है बच्छों इन एड़ा है जो लोग जिम जाने से पहले कुछ हेल्धी लेना चाहते हैं उनके लिए बहुत ज्यादा पैस्टा अच्छा यह जिए पर शुद्धे ने जी दो चमच हनी भर के चले आमको बता देती हूं किया याद करेंगे आप लोग भी यह मैं हनी लेके और चार से पांच अदद इंजीर लिया मैंने उनको ब्लेंड कर लिया हनी के वीट में ठीक है यह बहुत है थी चीज बन गी हमारी तीन खाने के चमच भर के यह डाल लेते हैं चार अदद बनाना थे एक एपल है ठीक है यह चला गया हमारा हनी इंजीर वाला चलें जी ओक हो गया है चार चमच हनी मैंने अड़ कर दिया ठीक है ओके और क्या करेंगे इन साथ चीजों को ब्लेंड कर देते हैं बिस्मीड़ा अज़ें जी शेक रड़ी होगे है आप क्या करेंगे चीया सीर्स मैंने यह भीगो दिया थे थे दो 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 चमच पानी में डाल लेते हैं ग्लास में जब आप इसके साथ लेगे शेक तो रहेगा और कपी देर तक आपको भूका एसास नहीं होता ठीक है यह इसकी आड़ कि है चीया सीर्स आप लेते हैं तो आपको भूगनी लगती काफी देर तक ऐसे हैं हनी और इंजीर दोनों ही मिठे होते हैं इसलिए हमें चीनी डालेंगे बिल्कु जरूरत नी बेशाई वैसे भी चीनी जो ना ऑन हेल्दी है मैं वाइडी करती हूं जादा तर यह देखें पीने पेने पेले बाद इसको हलका शीयक करनें ताकि तीया सीर्स अच्छे से अच्छे से मिक्स हो जाएं उपर आजें सारे ऐसे यह दो हैं मज़दार जाइकाशे भरपूर और हैदी किसम बिल्कु ड़ड़ी हो गया अब इसको पी सकते हैं नाच्ते में पीएं जी रिवीव देने वाले को देखें कितनी जल्दी है आज यगीन करें यह बहुत मज़ेका है इससे ज़्याद मेरे पस अलफाद नहीं है आप बना लें इसको बस फटा पटना बना के तो प्राय करें इसको जी वीवर्स आपने इसको जरूर ट्राय करना है और मुझे कामर रखें अला हाफेज और जीम जाने से पहले इसको जरूर पी लें स्टैमना बढ़ेगा इससे थैंक यू अला हाफेज